ई ग्यारह की बुक बैंक एक ऐसी मुहिम है जिसके जरिए लोगों को पुरानी किताबों के बदले हेलमेट दिया जा रहा है। इसी मुहिम के तहत नोएडा के सेक्टर 15 की रेड लाइट पर बिना हेलमेट के बाइक और स्कूटी चलाने वाले चालकों को फ्री हेलमेट दिए गए और साथ ही उन्हें ट्रैफिक के नियमों और सुरक्षा के प्रति जागरूक किया गया,
आपको आगे से हेलमेट ही गिफ्ट करनी है। एक्चुअली बुक बैंक का मतलब है जैसे आपको रेड कलर का ये हेलमेट मिल रहा है, आप जब भी रेड कलर की टी शर्ट पहने तो जरूर इसको लगा, अगर ब्लैक है तो ब्लैक का ही ऑलरेडी है। आप हमारे पास बुक लेकर के आइए, हम ब्लैक भी आपको हेलमेट देंगे। तो हमारा मूवी में है कि आप आठ दस हेलमेट रखिए, आप स्टाइलिश बनिए और आपको देख करके दूसरे पड़ोसी भी फॉलो करेंगे।
जिसका निर्देशन ई ग्यारह संस्था और यूपी की ट्रैफिक पुलिस की देखरेख में किया गया। ई ग्यारह संस्था की तरफ से वॉलंटियर कर रहे नौजवानों ने लोगों से अपील भी कि वो अपने पास के पुलिस स्टेशन में जाकर अपनी पुरानी किताबें दें ताकि गरीब बच्चों को वो किताबें बांटी जा सके।
ईरा इलेवन बुक बैंक की इस मुहिम के साथ जुड़ के आपको कैसा लग रहा है?
बहुत अच्छा लग रहा है मैम। एक्चुअल में ये क्या है कि इस मुहिम का बहुत बड़ा फ़ायदा है, क्योंकि स्टूडेंट पे इम्पैक्ट बहुत अच्छा जाएगा। अब पुरानी बुक का कहीं ना कहीं अगर कोई भी रखेगा तो इस्तेमाल नहीं होगा, लेकिन अगर किसी को दे दिए, किसी ज़रूरतमंद को तो उससे एक पॉजिटिव मैसेज जाएगा सोसाइटी में। और इससे क्या है कि अगर दूसरों को बुक दे रहे हैं तो ये है कि एनवायरनमेंट पे हमारे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा, जो भी पेड़ और जो भी हम सोसाइटी के लिए अच्छा करना चाहते हैं।
जो उन्हें खरीदने में असमर्थ हैं। साथ ही ट्रैफिक सेफ्टी के लिए जागरूक करते हुए ई ग्यारह और यूपी पुलिस की तरफ से लोगों को ये मैसेज भी दिया गया कि वो अपने दोस्तों, रिश्तेदारों को उनके जन्मदिन या किसी भी खास मौके पर हेलमेट गिफ्ट करें ताकि वो सुरक्षा के प्रति जागरूक रहें।
अगर हेलमेट खरीदने जा रहे हैं, दुकान पे जाए तो वहाँ एज ए उससे बोले कि आप गिफ्ट करके ही दो। एक लोग ट्रेंड खुद ना बाई करें, ये सोचे कि हमारा अगर बर्थडे आ रहा है, कुछ भी आ रहा है तो लोग हमें बर्थडे में आज हेलमेट ही गिफ्ट करें। हेलमेट से क्या होगा कि लोगों में अगर आठ दस अगर घर में हेलमेट रहेगा तो वो किसी को भी दे सकते हैं, एक अवेयरनेस आएगी और पूरी फैमिली एज ए सेफ रहेगी। तो बेसिकली बुक बैंक जो हमारा हेलमेट देने के पीछे ये रीज़न है।
ई ग्यारह संस्था के संचालक के अनुसार उनकी संस्था ने ये मुहिम करीब दो साल पहले शुरू की थी, जब उन्होंने एक सड़क हादसे में अपने दोस्त को खो दिया था। दो साल के दौरान ई ग्यारह संस्था ने बिहार सहित कई राज्यों में इस मुहिम के जरिए लोगों को ट्रैफिक नियम और स्वस्थ वातावरण और गरीब बच्चों को फ्री किताबें देने के लिए प्रेरित किया है।